नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं मीनाक्षी। आज से हम एक नया शो शुरू कर रहे हैं, नाम है baat bharat ki, जिसमें होगी बात देश की, लोकतंत्र की, क्या चल रहा है देश में, क्या नहीं चल रहा है। आज बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं The Wire की नेशनल अफेयर्स एडिटर संगीता बरुआ पिशारोती जी। संगीता जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
और साथ में हैं वरिष्ठ पत्रकार, लेखक और अनुवादक निधीश त्यागी जी। नमस्ते निधीश जी। हम सबसे पहले संगीता जी आपसे बात करेंगे। मणिपुर में हिंसा शुरू हुए एक साल पूरा हो गया है। अगर हम बात करें कि स्थितियां ज़मीन पे क्या बदली हैं, हमने देखा कि बीच में कुछ पीरियड आता है ऐसा जहाँ पे राज्य में शांति दिखती है, पर कहीं फिर अचानक से चूड़ाचांदपुर या बिष्णुपुर कहीं किसी इलाके में हमें दिखाई पड़ता है कि फिर से अचानक से हिंसा हुई और दो चार लोगों ने जान गंवा दी। अगर हम बात करें कि वहाँ क्या स्थिति है इस समय, आप उस बारे में हमारे दर्शकों को बताइए।
नहीं, अगर डेथ का खबर दिल्ली नहीं पहुंचती है, इसका मतलब ये नहीं कि शांति है। जो हमारे मतलब न्यू दिल्ली आपको ये या अ, अ, जो न्यू दिल्ली मीडिया है इसके बारे में कवर नहीं कर रहे, इसका मतलब ये नहीं कि मतलब शांति आ गया मणिपुर में और प्राइम मिनिस्टर इसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं तो शांति आ गया। तो अ, ऐसा नहीं है। हम अभी ट्वेंटी एट अप्रैल को ही आप देख लीजिए, मतलब लोग तो मर ही रहे हैं, सीआरपीएफ के दो जवान का डेथ का बात आया है। तो जब हम कश्मीर का सुनते हैं तो बहुत सुर्खियों में आ जाते हैं, बट मणिपुर सिंगल कॉलम में कहीं फंस जाता है। सो यही, यही है। तो आज जैसे हम मई थर्ड ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में बात कर रहे हैं, मई थर्ड ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में इस समय मणिपुर में हंगामा था। सो एक साल जो ये गुजरा, जो बारह महीने जो गुजरे, तो उसमें कई लोगों ने जान गंवाई, over two hundred people, over sixty thousand people displaced है। बहुत सारे लोग अभी भी रिलीफ कैंप में हैं, बहुतों ने भाग, बहुत भाग लिए हैं, मिजोरम में रह रहे हैं, आसाम में रह रहे हैं, मेघालय में रह रहे हैं, कई न्यू दिल्ली आ गए हैं, ठीक है, बैंगलोर गए हैं, फैमिलीज जो बच्चे काम करते हैं तो उनके साथ रह रहे हैं। तो ये एक, अ, अ, एक डिस्प्लेसमेंट की माहौल चल रहा है। और लोगों में जो ये ना, वो मोर्निंग तो कर ही रहे हैं कि हमारे लोग जो अपने नियर एंड डियर वंस जो, अ, गुजर गए, उनके लिए तो दुख है, उनके लिए कभी एक दिन जस्टिस मिलेगा सोच रहे हैं, लेकिन सरकार पे या सिस्टम पे कोई ट्रस्ट नहीं है। क्योंकि आप देखिए उन्होंने क्या देखा, उन्होंने देखा हम्म।
जी, मेरा अगला सवाल यही है कि जो सरकार की चुप्पी पूरे इस दौरान बनी रही, एन बीरेन सिंह आज भी अपनी कुर्सी पर बैठे हुए हैं।
हम्म।
ऐसा नहीं है क्योंकि वो खुद मेइतेई समुदाय से आते हैं, लगातार हमने देखा कि समुदाय के अंदर भी उनका विरोध हो रहा है, ऐसा नहीं है कि मेइतेई समुदाय भी उनके साथ है, और जो ट्राइबल्स हैं, जो कुकी जोमी कम्युनिटीज़ हैं, ये भी उनके खिलाफ हैं। बावजूद इसके स्टेट का जो पूरा रोल रहा है इस पूरी वायलेंस के दौरान, इस पूरे दौर के, वो एकदम चुप्पी का ही है। उनकी तरफ से अगर कोई इंटरवेंशन हो भी रहा है तो उसका कुछ हमें असर नहीं नज़र आता है। और दूसरी तरफ स्टेट एपरेटस, स्टेट मशीनरी जो है, जो पुलिस है, पुलिस के ऊपर लगातार आरोप लग रहे हैं कि वो मिसक्रिएंट्स के साथ है, वो उपद्रवियों के साथ है। ऐसे में अगर हम स्टेट का रोल देखते हैं तो वो इस वायलेंस को संभालने में कहाँ कहाँ चूक रही है, क्या उसकी विफलताएं हैं?
देखिए, मैं बिफोर Manipur जाने से पहले मैं आपको बताऊं, 1983 में जब नेली का वायलेंस हुआ था असम में, वही नॉर्थ ईस्ट में, तो बाद में जब ये बहुत सारे कमीशन बिठे, दो कमीशन थे, तो एक तिवारी कमीशन और दूसरा एक और लोकली बिठाया हुआ कमीशन था, वो भी हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज ही थे। तो वो जब देखा वो सारा उसमें, तो ये था कि पुलिस का if not complicity, silence, helplessness. तो हम अब एक ही चीज़ मैं आपको बताऊंगी, ये जो वायरल वीडियो हुआ था दो कुकी महिलाओं के बलात्कार का और सेक्सुअल असॉल्ट का, उसमें वो चार्जशीट आप देखिए, सीबीआई का चार्जशीट, वो कहता है कि उसमें कि स्टेट पुलिस ऑफिशियल ने उन्होंने छोड़ दिया, वो उनका सो कंप्लिसिटी हो या ना हो, लेकिन नॉन परफॉर्मेंस था। सो ये चीज़ें जो हैं, आप जब लॉ एंड ऑर्डर ब्रेकडाउन होता है ना, स्टेट के ऊपर ही उंगली उठनी चाहिए, क्योंकि स्टेट का यहाँ तो स्टेट का चीफ चीफ मिनिस्टर भी होम मिनिस्टर है, तो उन पे सीधे तरह उंगली उठा। लेकिन न्यू दिल्ली का आप रोल देखिए कि वो साइलेंट है। तो बहुत सारे लोग, जैसे आपने कहा within the Meitei community only, तो लोग सोच रहे हैं कि ये तो बेकार है, जिस टाइम हमें लॉ एंड ऑर्डर सेफ्टी चाहिए थी उस टाइम वो दे नहीं पाए, तो ये क्यों कोई और आए जो कर पाता हो, कुछ डिलीवर कर पाता हो। लेकिन न्यू दिल्ली तो पार्लियामेंट से लेके उनको जहाँ पे जब जब भी, भी Manipur के बात आता है तो ये आ, हम देख रहे हैं कि एमएचए जो होम मिनिस्टर है वो तो उन्हीं को ही सपोर्ट कर रहे हैं, ही इज़ कोऑपरेटिंग कह रहे हैं। तो ये कोई आसामी है क्या, पकड़ के लाए उनको, आ, बहुत सारा इंटरोगेशन कर रहा है और he is cooperating. He is, what is his role? उनका नौकरी काम क्या है? उनका काम है home minister, chief minister law and order maintain करने का, सबको सुरक्षित फी, फील कराने का, लेकिन आप कर नहीं पाए, आपका नेबर्स आपको बचा नहीं पा रहे हैं एक आर्म्ड मॉब से, ठीक है, आपका घर जल रहा है, आपके लाइवलीहुड चले गए हैं, उसका कोई अता पता है नहीं, लोग रिलीफ कैंप में रह रहे हैं, जिसका कुछ नहीं है वो रिलीफ कैंप में रह रहे हैं, जिसका कोई नेबर और कोई मतलब कोई रिलेटिव वगैरह कहीं पे है तो थोड़ा सा पैसे वैसे है तो उधर आ गए वो, पर हालत यहाँ है। और दूसरी बात जब आप देखेंगे, आज एक साल में हम बात कर रहे हैं, आप इम्फाल के रास्ते घूमिए, आप देखिएगा कि पुलिस डर रहे हैं। किससे डर रहे हैं? वो जो एक मेइतेई मिलिशिया ग्रुप जो आरंबाई टेंगोल बोलते हैं, वो पुलिस के व्हीकल में घूम रहे हैं।
जी, मैं यहाँ पर आपको टोकना चाहूँगी। परसों जो एक खबर आई है बिष्णुपुर से, जहाँ पर मीरा पाइबीज जो मेइतेई महिलाओं का ग्रुप है, उसके ऊपर आरोप लगा है कि कुछ मिसक्रिएंट्स को, कुछ आर्म्ड मॉब को पुलिस ने गिरफ्तार किया था, उन्हें हिरासत में लिया गया था, पर उन्होंने उन्हें स्नैच कर लिया उनकी हिरासत से। उनका कहना था कि ये सभी रूरल वॉलंटियर्स हैं। रूरल वॉलंटियर्स, दर्शकों को बता दूं कि वहाँ स्थानीय लोग ये कहते हैं कि क्योंकि पुलिस और जो स्टेट है वो उनकी रक्षा कर पाने में सक्षम नहीं है, इसलिए ग्रामीण कम्युनिटी से ही कोई ना कोई कुछ ऐसे लोग हैं जो आगे आते हैं, जो वॉलंटियर करते हैं और उनके पास आर्म्स भी हैं। ये हम लगातार देख रहे हैं कि मणिपुर की वायलेंस में हमने देखा कि कैसे पुलिस के शस्त्रागारों से वहाँ से हथियार ले जाते हैं। जिन, जिस एपिसोड की मैं बात कर रही हूँ जो परसों पेश आया है, उसमें उनके पास से गोला बारूद और ग्रेनेड भी मिला था, जो 10 या 11 लोग जो हिरासत में लिए गए थे। पर मीरा पाइबीज ने जब उनको छुड़ाने की कोशिश की, जब वहाँ पर अराजकता बढ़ी, पुलिस ने फायरिंग की, जिसके बीच में वो 11 के 11 लोग भाग निकले, तो वहाँ ये कहा जा रहा था कि ये लोग उपद्रवी नहीं है, ये सिर्फ वॉलंटियर्स हैं और ये वॉलंटियर्स इसलिए हैं क्योंकि हमें स्टेट पे भरोसा नहीं है कि वो हमारी सुरक्षा कर सकते हैं। ये जो सिचुएशन ऑफ मिसट्रस्ट है और उसमें आरामबाई तेंगोल हो गया या इस तरीके के जो ग्रुप्स हो गए, उनका कैसे रोल हमें समझ में आ रहा है, क्या ये लोग कर रहे हैं?
देखिए, मणिपुर में वायलेंस नई बात नहीं है ना, एथनिक वायलेंस नॉर्थ ईस्ट में नई बात है। मणिपुर का ही अगर आप ले तो उसमें आप देखेंगे इंसर्जेंसी इन्फेस्टेड एरिया है, तो उसमें लेकिन हमने पहली बार मैंने नॉर्थ ईस्ट में देखी हूँ, मैं वहीं से आती हूँ, तो मैंने वहाँ वो जो ये चीज़ देखा है कि non state actors, armed group जो आराम से, बड़े आराम से पुलिस के आर्म्स एंड एमुनेशंस छुड़ा लिए बोल दिए गए हैं, हमें पता नहीं है ग्राउंड में क्या है, लूटेड, तो वो आके आर्म कर लेते हैं अपने आप को, ठीक है, और उसके बाद वो वायलेंस शुरू में इन्वॉल्व होता है। और आप जैसे कह रहे हैं मेरा पेबी, मेरा पेबी का एक बहुत रिच हिस्ट्री है। आप अगर देखिएगा कि विमेन मूवमेंट जो है मेटे समुदाय में एक बहुत रिच वो है, लेकिन अभी आज के डेट में बहुत सारी चीज़ें भ्रष्ट हुए हैं, तो मेटे के, मेरा पेबी के एक सेक्शन भी ऐसे ही आपको मानने पड़ेंगे। तो ये पहली बार नहीं हुआ है कि आप पुलिस को ऐसे लोगों को बचा के आए हैं and all that. Central forces के ने वांटेड मिलिटेंट ग्रुप के लोगों को पकड़ा है with arms in the heart of capital Imphal में, उनको छुड़ा के ले गए, तो छुड़वा के ले गए। तो कैसे छुड़वा के ले गए हैं? क्योंकि आपका जो एरियाज है, ये सब एरियाज में आपने arm forces special powers act उठा दिए हैं, आफ्सपा उठा दिए हैं। क्यों उठा दिए हैं? अगर हम अमित शाह जी की बात सुने तो वो कह रहे हैं कि पीस तो आ गया है नॉर्थ ईस्ट में मोदी जी के अंदर, हम तो अपना सरकार है, तो पीस आ गया है तो आफ्सपा की जरूरत नहीं है।
ठीक है, आफ्सपा है ही एक ड्रेकोनियन चीज़ है, तो बहुत सारे लोग सपोर्ट भी करते हैं उसको, लेकिन हमने ये देखा कि आफ्सपा जिस जगह से हटाया उस जगह में ही ये मिलिटेंट ग्रुप्स सेंट्रल फोर्सेस को पकड़ नहीं पा रहे हैं। और पहली बार हमने देखा है कि सेंट्रल फोर्सेस जो है वो उनको पा, एक पार्टीशन रूप दिया गया है कि स्टेट का पुलिस और अ, अ, किसके कम्युनिटी के पास है, सेंट्रल फोर्सेस कुछ कम्युनिटी के पास है।
आर्मी जी।
हमने इंसर्जेंसी बहुत देखा है, लेकिन हमने ऐसा नहीं देखा है कि अ, ऐसा नहीं देखा है हमने, ये ये पहली बार देखा है।
असम राइफल्स को डिमोनाइज किया गया, लगातार असम राइफल्स पे सवाल उठाए गए थे। जी।
और उसके बाद आप देखिएगा अरेस्ट तो हुए हैं ये सारे लोग, ठीक है, बहुत सारे लोग अरेस्ट हुए हैं।
जी।
और ऊपर से अब इनको प्रेजेंट जब किया ले जा रहे हैं मणिपुर मतलब मजिस्ट्रेट के कोर्ट में, ऑल मेरा पे भी वुमेन रिच देयर और वो उनको छुड़ाने के हंगा, सो एक बहुत बड़ा वो है।
छुड़ा गए। जी।
और सबसे बड़ी बात ये है कि ये आरामबाई टेंगोल जैसे नॉन स्टेट आर्म ग्रुप्स जो ओवरग्राउंड घूम रहे हैं, उनका जो रूलिंग पार्टी के साथ जो तालमेल, आप देखिएगा इसका फाउंडर कौन है, सनाजोबा। सनाजोबा कौन है? सनाजोबा राज्यसभा मेंबर है बीजेपी से, ठीक है। तो वो कंगला फोर्ट के अंदर रहते हैं इम्फाल में और वही वहां मिल रहे हैं, लोग ही मतलब पूरा कुछ संभाल रहे हैं, आप देखिए। और उनका साथ कौन है? Chief minister N Biren Singh. ये चीफ मिनिस्टर कौन है? ये बीजेपी सरकार के चीफ मिनिस्टर है। तो जितना भी कहे ये ट्रूथ भागने वाला है नहीं। आप न्यू दिल्ली का मैसेज मुझे जितना लगता है, प्राइम मिनिस्टर गए नहीं हैं तो हम लोग लोग बहुत वो सोच रहे हैं कि हमने इतना वोट दिया इस पार्टी को तो ये तो आ नहीं रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर को आता पता है नहीं। लेकिन मुझे लगता है इट इज़ अ वेरी बहुत सोच समझ के करा हुआ एक सिस्टम है, मतलब एक स्ट्रेटजी है जिसके तहत ये है कि एन बीरेन सिंह को सब संभालने दिया जाए और ऊपर से जो भी करे, मतलब एक जनरल इलेक्शन आ रहे हैं उसमें कितना सीट है, दो सीट है, उसमें से हमें क्या मिलेगा, यही इतनी ही लिमिटेड आउटलुक के साथ न्यू दिल्ली चल रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो अफवाह कर फैला रहे हैं ना कि बीच में आप देखिए एक, एक बारह महीने में एक पीस डील भी हो चुका है एक मेटे मिलिटेंट ग्रुप के साथ, मतलब उनको यूएनएलएफ का सेपरेट एक ग्रुप पमे ग्रुप को लेके आके दिल्ली में साइन हो गया है एग्रीमेंट, सो कॉल्ड पीस आ गया है। लेकिन ये शॉर्ट लिव, इतनी शॉर्ट लिव पीस तो मैंने कभी नहीं नोटिस में देखा है। थोड़े ही हफ्ते के बाद वो पमे के जो मेन इंपॉर्टेंट गाइज है लोग मतलब है उनको एनआईए जाके अरेस्ट करता है। क्यों? क्योंकि आपने एथनिक वायलेंस में यू प्लेड अ पार्ट। तो ये कौन सा पीस डील है, मतलब पूरी फार्सिकल है ये सिस्टम। और मतलब लेकिन द कॉमन लोग जो है इनके घर गए, इनके नियर एंड डियरेंस के ख़त्म हो गए हैं, इनके लाइवलीहुड का कोई अता पता है नहीं है। तो ये वाली ही मेन, आप अगर एक साल के बाद अगर उसको लुक बैक करें तो हाथ में यही आता है।
हम बात करते हैं, जैसा कि आपने कहा कि सेंटर की चुप्पी है और एक रणनीति के तहत जो है प्रधानमंत्री जो है शांत बैठे हैं और केंद्र सरकार कोई नहीं कदम उठा रही है।
प्रधानमंत्री यहाँ तो चुप हैं, पर निधीश मैं आपसे बात करूंगी, जो प्रधानमंत्री के पिछले हाल के दिनों के भाषण हैं, खास तौर पर जो उन्होंने भाजपा के लिए चुनाव प्रचार करते समय दिए हैं, उनकी दिशा एकदम बदल गई है। उसमें वो भाजपा से ज़्यादा कांग्रेस की बात कर रहे हैं और उसमें उनके जो दावे हैं, मैं कुछ एक पढ़ के बताती हूँ कि कांग्रेस आएगी तो गहने ले लेगी, भैंस ले जाएगी, लगातार धर्म आधारित आरक्षण देने की बात कर रहे हैं और जितने भी दावे इनके हैं वो अगर देखा जाए तो वो कहीं भी, भी सत्यता उनकी साबित नहीं होती है। ये जो पूरा प्रधानमंत्री की एक तरफ की जो चुप्पी है और दूसरी तरफ इतना वोकल होना है, चुनाव को देखते हुए आपको क्या लगता है कि ये भी कोई स्ट्रैटेजी है कि हाँ, एक जो हम समझ जाते हैं कि एक चीज़ हम जिस पे हम बात नहीं करेंगे और एक चीज़ उस पे हम इतनी बात करेंगे जिससे कि सभी जो जनता है हम उसको वोट की तरफ से मोड़ सके असली मुद्दे से इस तरफ। तो ये, ये जो झूठे दावे हैं इनकी आप क्या वजह देखते हैं कि क्यों इस तरीके से प्रधानमंत्री होते हुए ऐसा कर रहे हैं?
इसके <clears throat> कई सारे पक्ष हैं इसमें। एक तो ये कि अभी तक हम अभी तक हम जैसे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो समझते थे कि इस तरह की बात करने वाले फ्रिंज लोग हैं और इनको सीरियसली नहीं लेना चाहिए। अब तो सीधे श्रीमुख से ही ये बात कही जा रही है, तो एक तो ये कि वो बात फ्रिंज नहीं थी, वो हमेशा से ही मेन स्ट्रीम थी पिछले दस सालों से और उसके पहले भी, और अब वो ऑफिशियल हो गई है। अभी तक शायद वो, हाँ, अब ये मान लेना चाहिए कि ये एक इस सरकार की, इस पार्टी की, इस सोच की, ये हमारे देश में लोकतंत्र और संविधान के बावजूद ये उनकी एक आधिकारिक नीति है। हाँ, एक तो ये जो कि मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा रेखांकित करने वाली बात है। दूसरी ये कि ऐसा ये क्यों कर रहे हैं, तो ऐसा शायद इसलिए कर रहे हैं कि शायद थोड़ी सी ज़मीन उनको लगता है कि खिसकती हुई लग रही है, तो इसलिए वो एक बुली जो करता है, एक बुली नेता, और सिर्फ भारत में ही नहीं, हम बाहर भी देख सकते हैं इस तरह के नेताओं को, वो किस तरह से काम करते हैं। तो चाहे अब डोनाल्ड ट्रंप को देख लीजिए, अब इस समय जो, जो चल रहा है, उनको एक, एक अच्छा, और मोदी जी के दोस्त हैं वो, उन, उनका चुनाव प्रचार भी उन्होंने किया था, जो कल वो उनको उनके जो किसी पोर्न स्टार को पैसे देने के ऑडियो प्ले किया गया वहाँ के अदालत में, जिसके लिए वो अब की बार ट्रंप सरकार कहने गए थे जिस आदमी के लिए। तो हम शायद थोड़ा सा ना, मुझे लग रहा है कि पिछले, चाहे मणिपुर के भी बात हम जैसे कर रहे थे, तो वो एक ज़मीन हमारी जो है खिसक रही है। ज़मीन ये जो जो थी वो लोकतंत्र की थी, वो संविधान की थी, वो नौकरशाहों की शाही की थी कि वो अपना अपना काम करेंगे। मोटे मोटे तौर पे ठीक है, उसमें करेक्टिव मेजर्स होते रहेंगे, उसमें गलतियाँ भी होंगी, ऐसा नहीं है कि एक वो होंगी। अब जो है आप देखो तो सब तरफ से, क्योंकि उन्हें पता है कि वो कुछ भी बोल सकते हैं, चुनाव आयोग उन पर कुछ नहीं करने वाला है, वो कुछ भी बोल सकते हैं, लोग पलट के उन पर वार नहीं करेंगे, आ, सीधे वार नहीं करेंगे, क्योंकि उनको लगता है कि मोदी को कुछ भी बोलो तो ये भी बड़ा एक गजब है। तीसरा ये कि मोदी जी भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस की प्राण प्रतिष्ठा किसी मंदिर में नहीं हुई है, वो इस नफरत में हुई है कि उनको लगता है कि वो, और ये भी दुनिया में हर जगह है जहाँ भी बहुसंख्य लोग हैं वो खतरे में जब जाते हैं तो वो हमेशा प्राण प्रतिष्ठा अपनी करते हैं अदरिंग में, कि जो दूसरा व्यक्ति है, जो अन्य है, जो हाशिए पर खड़ा है, जो कम लोग हैं, उनसे उनको हमेशा खतरा हो जाता है और उसकी वो कहानियाँ बनाने लगते हैं। अब डराना और नफरत करना सबसे आसान काम भी है अगर जिस तरह से हम देखते हैं, और ख़ास तौर पे जब सारे रेफरी और एम्पायर जो हैं वो चुपचाप बैठे हुए हैं हाथ पे हाथ धर के, और वो सोच रहे हैं कि ये उन्हें कोई नहीं देख रहा। अब चुनाव एक बड़ा पड़ाव होता है मेरे ख्याल से किसी भी लोकतंत्र के लिए, पर वो
जी, यहाँ मैं छोटा सा आपको टोकना चाहूँगी। हम बात कर रहे हैं दस साल के राज के बाद में, तो क्या आपको लगता है कि दस साल के दस साल शासन करने के बाद, तमाम तरीके के विकास के दावे के बाद, विश्वगुरु बनने के बाद, क्या फिर ये जिस तरीके की बौखलाहट है ये क्या दिखाती है? क्योंकि एक तरफ वो दावे कर रहे हैं कि नहीं
ये दिखाता है कि उनके पास काफ़ी सारे सर्वे, मतलब मेरे ख्याल से ये बात तो ये बात तो हमको माननी ही चाहिए कि चुनाव के लिए इतना अधिक तैयार कोई नहीं जितना कि भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी है। नरेंद्र मोदी ने इस चुनाव को अपने ऊपर एक जनादेश की तरह बना में कन्वर्ट किया है, क्योंकि मेरे ख्याल से उनमें बाकी जो नेता हैं, मतलब जैसे कि जिनको खड़ा भी किया जा रहा है, चाहे वो चाहे वो चाहे वो टेनी हो या या यहाँ भी अभी हमने देखा कि वहाँ उसके जो बृजभूषण के बेटे को टिकट दे दिया गया है, या अभी वो रेवाना का वहाँ पे प्रचार कर रहे थे। तो मेरे ख्याल से दस सालों में एक सबसे बड़ा एक कैजुअलिटी जो है लॉजिक हो गया एक्चुअली, जो जो चीज़ें लॉजिकली का
जी, जो नैतिकता और आदर्श की बातें हम किया करते थे, अब वो कहीं हमको लगता है कि हम नहीं देख पा रहे हैं। अगर किसी नेता पे आरोप लग रहा है जैसे कि
गैरत खत्म हो गई है। गैरत एक चीज़ होती है जो कि मतलब मुझे लगता है कि और वो किसी भी एक एक सभ्य मानवीय समाज में शायद ज़रूरी होती है। हमने शायद ये इस तरह से धकेल रहे कि अपनी मनुष्यता छोड़ के तुम इस धर्म की और की दुहाई को सुनो, वो धर्म की आवाज़ भी नहीं है, वो वो धर्म की दुहाई है कि आप आप फलाने धर्म के हैं तो आप जो है अपनी मनुष्यता छोड़ दीजिए उसके लिए। और ये ये पहली बार मेरे ख्याल से हम देखने को मिल रहा है कि जहाँ पे राजनीति, धर्म और समाज को एक साथ हम लगभग ब्लैकमेल कर रहे हैं एक किसी डर या नफरत के नाम पे।
मतलब जब हम ये सोचते हैं, जब जब वो हर तीसरा भाषण है, हम लोग पत्रकार हैं, हम दिन रात वो भाषण दे के जा रहे हैं और हम सिर्फ फैक्ट चेक कर रहे हैं। हम लोग पिछले दस दिनों में तीन बार फैक्ट चेक कर चुके हैं कि जो उन्होंने दावे किए हैं कि वो उसमें ये गलत है, ये गलत है, और उसके लिए वो जिस दस्तावेज का हवाला दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कांग्रेस के घोषणा पत्र में ऐसा किया गया, वो घोषणा पत्र सार्वजनिक है। उस सार्वजनिक तो जिस चीज़ की आपने, जिसको आपने गैरत कहा, मैं उसके साथ एक दूसरा शब्द जोड़ूंगी, दुस्साहस, कि आप एक ऐसा दस्तावेज जिसके बारे में आप जो सबके पास मौजूद है, आप उसके आधार पे दावा कर रहे हैं कि नहीं इस दस्तावेज में ये लिखा है और ये कहा है। जिस पार्टी के बारे में वो पार्टी कह रही है कि आप इसको पढ़ सकते हैं, पर फिर भी उस वो वो दुस्साहस, वो ऑडेसिटी जो वो दिखा रहे हैं, क्या जनता के लिए ये देख पाना बहुत मुश्किल है?
नहीं, जनता शायद, बहुत सारी जनता है जो शायद डरी हुई है बहुत सारे व्यवसायी हैं जो इस देश में डरे हुए हैं, बहुत सारे गैर भाजपाई पॉलिटिशियन हैं जो राजनीतिक हैं जो डरे हुए हैं। वो डरे हुए क्यों हैं? वो कौन डरा रहा है उनको? ऐसा कैसे है कि लोग जो है वो रातों रात यहाँ पे हैं फिर वहाँ से वहाँ भाग जा रहे हैं? तो मेरे ख्याल से वो सब उसमें ये है कि वो हम एक तरह का एक एक, एक डिसफंक्शनल डेमोक्रेसी बन चुके हैं। एक जैसे कि मणिपुर का ही जो एग्जाम्पल है कि जो मुझे लगता है कि मैं बार बार ये सोचता हूँ कि वो डेमोक्रेसी का एक पहले कश्मीर था, फिर मणिपुर हो गया। मणिपुर की डेमोग्राफी वैसी नहीं जैसे कि कश्मीर की है, तो उसमें वो आर्ग्यूमेंट उस तरह से काम नहीं करता जो कि, पर डेमोक्रेसी वहाँ भी एक तरह से आईसीयू में चली गई है और वो एक तरह का प्रयोग है कि अच्छा, सबसे बड़ी बात शायद पिछले दस सालों में जो मोदी जी ने एक चीज़ जो कमाई है वो सबसे जो, जो कि बड़ी है कि I can get away with anything, I can ruin you, I can get you killed, I can you know आपके पैसे ले लूँगा मैं, मैं आप पे टैक्स लगा दूंगा, आपको कोविड से मरने दूंगा मैं, तो मैं उस सब के बाद भी मैं मुझे कुछ नहीं होने वाला। ये उनको एक अदम्य विश्वास पता नहीं जहाँ से भी आता है, वो लोकतंत्र तो का से तो नहीं आ सकता, वो संविधान से भी नहीं आ सकता, वो सच बोलने से भी नहीं आ सकता, वो कहीं और से आता है विश्वास जो है। और हम शायद जो हमारा आप जो पत्रकार हैं या जो इस समाज को इस तरह से देखते हैं, हम शायद हम अपनी मासूमियत में फंसे हुए हैं, क्योंकि हम ये नहीं देख रहे हैं कि ये ऐसा हो, इससे हो क्या रहा है। हम सूचना जानकारी में शायद ज़्यादा अपने आप को इन्वेस्टेड कर लेते हैं, पर मुझे लगता है कि ये इससे हो क्या रहा है। जैसे कि अब यही बात है कि पिछले चुनाव में जो उनका शायद सबसे अच्छा परफॉर्मेंस रहा होगा अभी तक का, तो वो सैंतीस फीसदी शायद उनके वोट थे, तिरसठ फीसदी भारत जो है उनके साथ वोट नहीं दे रहा था। जितने वोट भाजपा के, मैं, मैं तो मुझे बड़ा ये मनरेगा के जो कार्ड होल्डर हैं वो शायद उनका उनकी संख्या कई करोड़ ज़्यादा है इस देश में भाजपा के वोटर्स से। आधे लोग जो हैं तीस साल के नीचे हैं इस देश के, मीडियन एज जो है वो उनतीस तीस के बीच में कहीं है। तो इस देश को जब हम देखते हैं तो पूरा का पूरा विमर्श चुनाव का जो है वो हो गया है अतीत के बारे में। हम हाँ, मतलब नेहरू और मोदी में जो बुनियादी फ़र्क है, नेहरू पास ठीक था, अपनी जगह है और उन्होंने अपनी किताब विताब लिखी जब वो जेल में थे, पर उन्होंने एक फ्यूचर का एजेंडा सेट किया। नरेंद्र मोदी के पास फ्यूचर का कोई एजेंडा कभी भी नहीं था।
पर वो दो हज़ार सैंतालीस की बात कर रहे हैं कि अभी जो हमें आज की तैयारी जो है वो आज की नहीं, वो दो हज़ार सैंतालीस की तैयारी कर रहे हैं, वो लगातार ही।
नहीं, वो वो जो वो हमेशा वो हमेशा हाँ का वो वो हमेशा आपको वो और वो डिस्ट्रैक्शंस हैं जो उनका 2000 मतलब सबसे अच्छा प्रचार अगर मोदी जी के खिलाफ कोई कर सकता तो वो वो बतौर मुख्यमंत्री जो मोदी ने उस समय किया था वो वो प्रचार होना चाहिए था। तो हम और इस सब के लिए शायद हम सब भी जिम्मेदार हैं और विपक्ष भी जिम्मेदार है कि वो कोई बहुत ऐसा खुद को मोबिलाइज कन्वर्ज नहीं कर पाया कर पा रहा है।
मसला ये भी है कि क्यों जनता जो विपक्ष है वो सारे इकट्ठे भी हो गए हैं, विपक्षी गठबंधन बन गया, पर जनता, हम ग्राउंड पे गए हैं, हम लोगों ने कुछ लोगों से बात की है या हम लोग जब अपने आसपास के लोगों से बात करते हैं, विपक्ष भरोसा क्यों नहीं जगा पा रहा है जनता में?
जो भाजपा है या जो प्रधानमंत्री हैं, भाजपा के बड़े नेता हैं, योगी आदित्यनाथ हो गए, राजनाथ सिंह हो गए, अमित शाह हो गए, ये लोग भी अपने भाषणों में बिल्कुल सेम वही भाषा बोलते हैं जो प्रधानमंत्री बोल रहे हैं। बावजूद इसके सब उसे उस, उस पर उंगली उठाते हैं। पर जब बात आती है विपक्ष पे भरोसा करने की, हम लोग दस साल से टीना फैक्टर टीना फैक्टर सुन रहे हैं कि भाई कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है, पर अब जब एक ऑल्टरनेटिव आ रहा है तो क्यों वो भरोसा नहीं जीत पा रहा?
ऑल्टरनेटिव बनने में टाइम लगता है और उसके लिए भी मतलब बहुत सारे बाकी जो चीज़ें हैं, जो तैयारियां चाहिए उसके लिए, जो सोच चाहिए उसके लिए, जो सहमतियां चाहिए उसके लिए, उसमें हम देख रहे हैं कि वो वो एक बहुत एमॉर्फस है अभी, वो बहुत अधिक एक तरह से मजबूत गठबंधन नहीं है, निर्णायक भी नहीं है। और वो ठीक है एक लोकतंत्र के लिए। मतलब मुझे नहीं लगता कि हमको कोई मतलब मोदी के जवाब में या या जो बीजेपी मोदी की जो नीतियां हैं उनके जवाब में आपको मोदी जैसा ही कोई खड़ा करने की जरूरत जरूरत नहीं होनी चाहिए। मेरे ख्याल से ये इवेंचुअली रेफरेंडम में ये भी है कि ये नरेंद्र मोदी और बनाम एक सौ एक सौ चालीस करोड़ लोग या जितनी भी जितनी भी हमारी काल्पनिक या जनसंख्या जो शायद उन, उनको तो पता है, देश को नहीं पता, पर वो जो जनसंख्या है वो, और वो आप बीजेपी के अंदर भी शायद पूछेंगे लोग तो लोग बोलते हैं कि वो एक अति तो हाँ हो रही है, ज़मीन पे लोग ये बात तो बोल रहे हैं कि अति तो हो रही है। वो अति जो हो रही है वो ईवीएम के जरिए जब वोट डलेगा और गिना जाएगा और वोट डलने और गिनने के बीच का जो भी पूरा है कि
जी, अगर आप देखें तो चुनावी प्रक्रिया जब शुरू हो रही है तो हर चीज़ पे सवाल है और जनता का एक वर्ग ये चीज़ मान भी रहा है, जो आपने जिक्र किया कि जनता का एक वर्ग बता रहा है कि अति हो रही है, पर फिर भी जो मेरा अनुभव रहा, जो मेरा सीमित अनुभव रहा, मैं उसे सीमित ही कहूँगी, उसमें कभी भी किसी भी जो विपक्षी गठबंधन के दावेदार हैं, दो चार चेहरों को छोड़कर एक कलेक्टिव तौर पर जो भरोसा जीतने की बात होती है या एक ऑल्टरनेटिव पेश करने की बात होती है, वो नज़र नहीं आता है।
नहीं, जैसे कि मतलब मुझे पता नहीं कि आप कितने ऐसे, जैसे कि अभी भी हर चौथा जो व्यक्ति है गुजरात में वोटर, पिछले चुनाव विधानसभा चुनाव में तो हर चौथा वोटर अभी भी कांग्रेस को वोट दे रहा है, जबकि वहाँ कांग्रेस के कोई मुझे कोई नेतृत्व तो नहीं दिखता, कोई कोई प्रचार नहीं दिखता, कोई कोई कैंपेन, कोई फंडिंग, कहीं कुछ जान नहीं लगाई उन्होंने। वो ज़्यादा जान पता नहीं यूपी में क्यों लगाते हैं, पर गुजरात में <laughs> नहीं लगाते। वहाँ पे आम आदमी पार्टी पहली बार आई थी, उसके साथ आठ परसेंट के आसपास वोट थे, तीन परसेंट शायद ओवैसी एम I am की इनका वोट। तो मेरा कहना है कि कांग्रेस या विपक्ष वोट तो हैं अभी भी ज़्यादा, मतलब वो तिरसठ परसेंट वोट अभी भी भारत का जो है वो नरेंद्र मोदी के साथ नहीं है। वो कन्वर्ज कैसे होगा उसके लिए जो उनको स्ट्रेटजी चाहिए थी या जो एक ज़मीनी स्तर पे जो उनको मोबिलाइज करना था वो न भी करें तो मेरे ख्याल से देखो जैसे बिग मीडिया जैसे है या जो लोगों को सरकार, पॉलिटिशियंस, मीडिया, एक हद तक न्यायपालिका, फिर संवैधानिक जो संस्थाएं हैं चुनाव आयोग की तरह, वो सब लोग उसको फेल कर रहे हैं बार बार।
तो जब वो फेल कर रहे हैं तो उसके रास्ते फिर लोग निकालेंगे। जब आप, अब आप जो जो आपका काम था अगर वो आपने आपने अपना काम नहीं किया तो लोग अपना रास्ता निकालेंगे। लोग अपने, अपना खुद मीडिया बन रहे हैं, लोग अपने तो पॉलिटिकल पार्टी फॉर्मेशंस के बाहर भी बहुत ज़्यादा कुछ हो रहा है बजाय पॉलिटिकल पार्टीज़ को ही मान लेना, क्योंकि मुझे लगता है कि वो इस पूरे चुनौती में लगभग पिग्मीज़ की तरह दिखला दिखलाई पड़ते हैं। वो कोई बहुत ऐसे मुझे नहीं लग रहा है कि वो अपने बेस्ट सेंटेंसेस फॉर्म करते हैं इस समय।
मैं दो तीन चीज़ें इसमें ऐड करना चाहूँगी। पहली बात तो मणिपुर में जैसे सर ने कहा कि ये वहाँ पे मुसलमान थोड़ा कम है तो इसलिए हिंदू मुसलमान थोड़ा करना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, लेकिन क्रिश्चियन कम्युनिटी है तो पहली बार हमने सर नॉर्थ ईस्ट में एथनिक कॉन्फ्लिक्ट तो बहुत होता है, लेकिन पहली बार हमने चर्चेस को अटैक किया हुआ देखा है। ठीक है, ये ये एक रिलीजियस एंगल जो है मणिपुर में जो हुआ इस बार, ये हमने आ, मणिपुर हमेशा से न्यूज़ में रहे for all wrong reasons, violence है, इंसर्जेंसी है, लेकिन हमने कभी भी नहीं देखा ये चीज़ मणिपुर में। इस पर हम चर्चेस अटैक देखा और रिटेलिएटरी अटैक में कुछ टेम्पल्स भी अटैक किए हैं कुकी मॉब ने, तो ये हमने देखा है पहली बार। दूसरी बात, एक चीज़ मैं और एक कंपैरिजन आपको करना चाहूँगी कि जैसे देखिए साइलेंस ऑफ द मोदी सरकार, ये मतलब अगर बीरेन्द्र सिंह कोऑपरेट कर रहे हैं, उनको रख रहे हैं, ये चीज़ें हैं, ये होल्ड अप करना बहुत ज़रूरी है, ये बार आगे रखना बहुत ज़रूरी है। आप सोचिए जब 2002 में गुजरात रायट्स हुए थे तो उसमें प्राइम मिनिस्टर थे वाजपेयी जी और चीफ मिनिस्टर थे आज के प्राइम मिनिस्टर मिस्टर मोदी, तो उसमें एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था, ये अगर मतलब यूट्यूब चैनल में आप जाएंगे तो ये क्लिप देखेंगे, जिसमें बड़ा फेमसली वाजपेयी जी ने कहा था कि राजधर्म तोड़ा है इसने। तो ये आ, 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 मतलब उनको अच्छा नहीं लगता, उनके मुंह से पता चल रहा है कि वो अनकंफर्टेबल थे। तो मुझे लगता है ये एक रिपीट शो है, अभी इतना सोच हो रहा है, लेकिन वो जो है गुजरात मॉडल ला दिया गया है कि आप जैसे भी हो, आप मतलब लोग मरे कुछ भी हो, लेकिन हम आप, आपको रख रहे हैं चीफ मिनिस्टर, मैं प्राइम मिनिस्टर होके कुछ नहीं कर रहा हूँ।
जी, मैं इसमें दूसरा
तो ये मुझे लगता है ये असली गुजरात मॉडल का जो आपको रूप दिख रहा है, वो चीज़ें आपको थोड़ा देखना पड़ेगा।
जी, इतिहास वापस रिपीट होता हुआ नजर आ रहा है।
जी जी, मुझे लगता है।
इसमें क्रिश्चियन के साथ मैं दूसरी चीज़ जोड़ना चाहूँगी, अनुसूचित जनजाति एस टीज जो हैं, इस समय मिस्टर मोदी अपने भाषणों में लगातार एस सी एस टीज़ को बता रहे हैं कि आपका कोटा ख़त्म कर देगी कांग्रेस, आपका कोटा उठा के मुस्लिमों को दे देगी, ये कर देगी, तो यानी कि वो लुभाना चाहते हैं उस कम्युनिटी को।
क्रिश्चियन के साथ में
पर अगर आप जाएंगे मणिपुर में तो हमने देखा कि किस तरीके से जो जनजातीय समुदाय हैं उनको डिमोनाइज किया गया है, उनके साथ में जितनी भी उनकी जैसे कुकी जोमी कम्युनिटीज़ हो गई हैं, ये लोग लगातार इनकी शिकायत है कि बहुसंख्यकों को तवज्जो दी जा रही है। तो जी जी वो मेइतेई भी चाह रहे हैं कि उनको एसटी में डाला जाए और इसी को लेकर पूरा विरोध है जो पिछले साल भर से चलता आ रहा है, जो हिंसा में तब्दील हो चुका है, इतनी तबाही वहाँ मच चुकी है।
एसटी स्टेटस मांग रहे हैं मीटिंग।
तो वो जो एसटी समुदाय है जिसको वो यहाँ नॉर्थ India में जब वो भाषण दे रहे हैं, नॉर्थ India के लोगों के लिए वो एसटीज को बता रहे हैं कि नहीं आपका, पर उन एसटीज का क्या जो Manipur में है?
नहीं, आपको नॉर्थ ईस्ट के एसटीज और बाकी देश के एसटीज को अलग देखना पड़ेगा। मैं बताऊं, आप जैसे कुकीज़ के खिलाफ ये तो कुछ इतना हुआ, माइनॉरिटी कम्युनिटी है, लेकिन ये विदाउट एजेंसी नहीं है। आप देखिए इन्होंने कैसा एक फाइट खड़ा किया, ठीक है। तो ये जो है नॉर्थ ईस्ट में आप कभी भी कहीं किसी भी स्टेट में जाओ, माइनॉरिटी हो या मेजोरिटी, कोई भी विदाउट एजेंसी नहीं है। मतलब ऐसे इतना बेचारा नहीं है वो कुछ तो कर देगा, वो फाइट करेंगे। तो ये चीज़ जो हमने बाकी जगह में शायद माइनॉरिटी होते हुए इतना दिखते नहीं है, तो ये थोड़ा अलग अलग देखना पड़ेगा आपको। बाकी बात ये है कि मतलब एसटी अगर आप देखिए, मतलब ये सारा आदिवासी को तो भंसवारा जो मैं बोला गया, आपका सारा मंगलसूत्र ले जाएंगे, ज़मीन ले जाएंगे, कौन बहुत जिनके बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो इसका घुसपैठिया, ठीक है।
घुसपैठिए।
तो ये शब्द का जो एक वेपनाइजेशन जो हुआ है ये भंसवारा और ये सब साइड में, तो इस इसका मतलब क्या है? मतलब इसका मतलब ये है कि पूरा जो इनका नॉर्दर्न बेल्ट है ना, जो काउ बेल्ट कहे जाते हैं, जिसमें इन्होंने एक बहुत बड़ा फ्रंटियर बना लिया, एक मतलब अपना फोर्ट बना लिया कि इलेक्टोरल ये मतलब सक्सेसफुल हुए हैं। आप अगर देखिए 2019 में सीटें कहाँ से आई सबसे ज़्यादा, तो इसी एरिया में। तो मुझे लगता है कि जो बेसिक इशू, बुनियादी इशू जो है लोगों में, जो ग्राउंड में नौकरियां नहीं है, कोविड के बाद बहुत सारे हालत ख़राब हुआ है, लोगों का नौकरी वोकरी गया है, फिर जाके इन्फ्लेशन, चीज़ों का दाम जो बढ़ा है हर चीज़ में, आपका पैसा तो नहीं बढ़ा है, आपका का, का, कमाई तो नहीं बढ़ी है, तो ये चीज़ें जो हेल्थ केयर को कुछ नहीं मिल रहा है, तो बोल तो रहे हैं बहुत कुछ, लेकिन ग्राउंड में कुछ हाथ में कुछ नहीं आ रहा है।
पर जब चुनावी भाषण होते हैं, चुनावी वादे आते हैं, उनमें भी ये कोई भी मसला दिखाई नहीं पड़ेगा।
नहीं, मैं वही कहना, मैं आपको उसी तरफ जा रही हूँ कि मैं वो बोल रही हूँ कि जिसमें आपको बुनियादी इश्यूज हैं, तो बुनियादी इश्यूज जब लोग समझ में आ रहे हैं कि भाई बुनियादी इश्यूज हम तो विश्वगुरु हो गए, लेकिन ये चीज़ें नहीं है हमारे हाथ में, तो ये क्या मतलब दर्शाता है? ये यही दर्शाता है कि आपका जो एंटी इनकम्बेंसी है, दस साल का जो आपका एंटी इनकम्बेंसी वो उभर के आ रहा है। तो आप अगर एंटी इनकम्बेंसी तो आप फेस नहीं कर सकते, तो आपको क्या होगा, जिस आ, मतलब ईंट और पत्थर से आपने वो फ्रंटियर बनाई है, वो कम्युनल फ्रंटियर से बनाई है, तो आप पूरे कम्युनल सवाल पे जाइए, आप उनको डरवाइए, डराइए, हमको तुम्हारी जमीन ले जाएंगे, तुम्हारी ये कर देंगे, मुसलमान तुम्हारे ये सब कर देंगे।
जी, अब यही
तो इसी ये इतना डराओ कि जब घर से आके वो वोट दे तो खाने को ही ना मिले, लेकिन मैं इनको रखूं, तो ये वाली बात हो रही है।
जनता भी इतने मूर्ख नहीं है, वो भी समझ रहे हैं। आप अगर देखिएगा जितने सारा इतना मतलब हम जब ग्राउंड में घूम रहे हैं और देख रहे हैं तो उसमें क्या है, नंबर कितने परसेंटेज आप देखिए वोटर्स कितना कम हुआ है, जितना कम परसेंटेज हो रहे हैं उतना ही इनके आवाज बढ़ते जा रहे हैं। तो ये मुझे लगता है कि डर दर्शाता है।
क्या निधीश जी आपको लगता है कि यही जो डर है ये वजह है कि भाजपा जो है वो पूरा का पूरा उसका जो चुनावी प्रचार अभियान है, उनका जो कैंपेन है वो पूरा का पूरा धर्म पे सेंट्रिक हो गया है। आप स्टेट जो बीजेपी यूनिट्स हैं इनके ट्विटर हैंडल्स देखिए, वो लगातार राम मंदिर की बात कर रहे हैं, लगातार धर्म का आह्वान किया जा रहा है। तो क्या लोकतंत्र धर्म के हिसाब से चल सकता है? क्या भारत की व्यवस्थाएं ऐसी हैं, क्या भारत की संस्थाएं ऐसी हैं, या भारत के लोग ऐसे हैं जो केवल धर्म देखकर चुनेंगे? मतलब ये धर्म जो आ चुका है, क्या धर्म इतना महत्वपूर्ण हो चुका है भारतीय मतदाताओं के लिए?
कुछ लोगों के लिए शायद हो चुका है, पर मेरे ख्याल से ज़्यादातर लोगों के लिए अभी भी नहीं है। जिनके लिए नहीं है वो लोग कन्वर्ज कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, या वो वो, वो जिन मुद्दों पे वोट देंगे। मतलब एक, एक ये हम बोलते हैं ना कि तो धर्म एक अतीत की फॉल्ट लाइन है, जाति एक अतीत की फॉल्ट फॉल्ट लाइन है, पर जो भविष्य है वो तो अगर Economy रहेगी, नौकरियां रहेंगी, जगह रहेगी, आपके पास अवसर रहेंगे, समानता रहेगी, वो फ्यूचर की तरफ आप बात करते हैं। तो ये इस फॉल्ट लाइन पे कि फ्यूचर वर्सेस पास्ट, तो अब हम बेसिकली जो ये जो लोग साइन इन कर रहे हैं नरेंद्र मोदी और उनकी नीति और उनकी बातों के लिए, हम अपने उस एक काल्पनिक स्मृति, जिसको मैं कहता हूँ कि वो एक इमेजिन्ड मेमोरी है, वो कोई उसके कोई तथ्य वथ्य से कोई मतलब भी नहीं है और ना ही उसकी ज़रूरत है कि हम ये साबित करें कि वो उनका जन्म यहाँ हुआ था या वो धर्म यहाँ है या वो चीज़ यहाँ है या ये चीज़ यहाँ है। आपको सिर्फ एक नोशनल एक बात बताई जाती है कि ये इसके लिए तुम साइन इन करो और भविष्य को भूल जाओ। ये वो कह रहे हैं। पैराफ्रेज करेंगे नरेंद्र मोदी को तो वो नरेंद्र मोदी इस समय इस देश से ये कह रहे हैं कि भविष्य को भूल जाओ और उस अतीत को, उस काल्पनिक अतीत या स्मृति के लिए वोट दो, और जो कि शायद हुआ या नहीं हुआ वो पता नहीं, और उस, उसके लिए सब तथ्य को भूल जाओ, फैक्ट्स को भूल जाओ, सच को भूल जाओ। अपनी ज़िंदगी में जो आपकी हाँ गुर्बत है, आपकी मुश्किलें हैं, आपके सकरे होते हुए मौके हैं, बेरोजगारियां हैं, आधा देश इतना सारा डेमोग्राफिक डिविडेंड की उन्होंने जो है बिल्कुल भट्टा बैठा दिया जो है अच्छे से, बहुत अच्छे से भट्टा बैठाया।
मुश्किलें हैं, मसले हैं,
तो और उन्होंने जो भी बड़े अपने आप को क्रांतिकारी समझते हुए जो भी बड़े फैसले किए वो हमेशा जन विरोधी रहे। उसमें नरेंद्र मोदी ने पिछले दस साल में एक भी एक भी ऐसी चीज़ नहीं की जिसको हम कहें कि हाँ ये ये जन पक्षधरता का एक सबूत है उनकी जो है, जो कि पूरे जिसमें हर देश का हर व्यक्ति
और उसका जिक्र भी वो नहीं कर रहे हैं अपने किसी भाषण में कि उन्होंने कितना जी।
वो भी नहीं कर रहे, पर और भी कोई नहीं कर रहा है। मतलब जी, ये एक, एक, एक इसमें जो थोड़ी सी जो बात ये है कि हम, हम वो उन्होंने तो ये बना लिया है रेफरेंडम, और वो जो उनके पास सारे मीडियम है जो जो सुबह शाम दोपहर को उनकी बातें कहलाता है, उसी को एम्पलीफाई करता है। आ, जैसे एक बार जब ये दिल्ली दंगे हो रहे थे तो मैंने एक वो एक मुस्लिम को, तीन मुस्लिम लड़कों को डंडा मारते हुए वो जनगण मन गाने के लिए कह रहा है, तो मैंने उसके बारे में सोचा था कि वो जितनी बार हम लोग उसको वीडियो को रिप्ले करते हैं तो उतनी बार डंडे मारे जाते हैं उस पर। तो ये जो पूरा एम्पलीफिकेशन का जो गेम है, व्हाट्सएप पे जो कुछ चल रहा है, हमारे आर डब्ल्यू एज में चल रहा है, तो जो पूरा नॉइज़ है, अब उस नॉइज़ में बहुत सारे लोग शायद उसमें से एडिक्टेड हैं। तो मेरा एक दोस्त है जो कि कहता है कि जब जब देश खुद को खाने लगे, हम खुद को ही खा रहे हैं बेसिकली अपना ही, तो हम शायद सिर्फ इसके लिए आवाज़ या निकाल सकते हैं, चीख सकते हैं, हम करा सकते हैं इस बात से कि हम खुद को खाने लगे हैं अब जो। पर हमारा देश अब आप देखो तो ये लोकतंत्र, ये संविधान सबके बावजूद यही हो रहा है अब तो। और ऐसा बहुत सारे लोग हैं इस देश में जिनको लगने लगा कि अब अब जो है हमारे लिए यहाँ पे जगह बहुत कम हो गई है या जगह नहीं रही है, या हम एक बिल्कुल ही हाशिए पे अगर थे तो अब हाशिए से बाहर धकेले जा रहे हैं।
बात करते हैं चुनाव आयोग की चुप्पी की। निर्वाचन आयोग ऐसा नहीं है कि कोई फैसला नहीं कर रहा है। निर्वाचन आयोग ने केसीआर को दो दिन के लिए रोका था, इससे पहले कांग्रेस नेता सुरजेवाला को रोका था, पर जितनी भी जब मोदी जी के खिलाफ कंप्लेन हुई तो उन्होंने नड्डा जी को नोटिस भेजा है। तो ये जिस तरीके की चुप्पी और जिस तरीके का रवैया हमारी संवैधानिक संस्थाएं, ख़ास तौर पर निर्वाचन आयोग, वो भी इतने महत्वपूर्ण समय में जब देश आम चुनाव के दौर से गुजर रहा है, उसमें इस तरीके से आंखें मूंद लेना क्या दिखा रहा है?
चुनाव आयोग का मेरे ख्याल से जब वो वोट तक तो गिन नहीं पा रहा, वो कह रहा है कि ईवीएम से बहुत जल्दी हम गिन लेंगे, पर वो खुद ही नहीं गिन पा रहा वोट जो है, उसको उसको दिन कई दिन लग रहे हैं ये बताने की कि हाँ मत प्रतिशत देने में उनको ग्यारह दिन लग रहे हैं।
ग्यारह दिन लगे थे
और फिर मतलब ये तो अपने आप में ही बहुत ही मतलब ये एक विज्ञान और उस सब के बावजूद टेक्नोलॉजी के हिसाब से भी अगर वो नहीं गिन पा रहे हैं तो ये ये उनकी बहुत दक्षता को बहुत अच्छे से रेखांकित करता है। और दूसरा ये कि ये जो ये जो ये तो आई थिंक हम एक सेलेक्टिव साइलेंस के ज़माने, जो चाहे वो जो मोदी जी भी कर रहे हैं, मोदी जी भी एक सेलेक्टिव साइलेंस में हैं कि वो रोजगार के बारे में बात नहीं करेंगे, वो मणिपुर के बारे में बात नहीं करेंगे, वो कश्मीर को मतलब बारे में जो बता रहे हैं गलत बयानी हो रही है उनकी। वो जिन लोगों को अपने दुश्मन जैसा
बता रहे हैं।
बता रहे हैं वो क्लियरली, तो एक सब सबको सब कुछ सेलेक्टिव है। और क्योंकि वो अकाउंटेबल उनको करवाने का, और उनको खुद तो फील होता नहीं शायद अकाउंटेबल होना, तो कोई करवाता तो शायद वो सब उनको बोलना पड़ता, और वो सबके लिए शायद वो सिर्फ वो सिर्फ मोदी और बीजेपी और आरएसएस के शायद इसमें नहीं है, ये तो पूरी एक बृहत्तर बात होनी थी। और जहाँ जहाँ पे ये बातें हो रही हैं, मतलब जो कि हम पिछले अलग चुनाव दे सकते हैं जो विधानसभा चुनाव में, वहाँ वहाँ पे वो आ, उनको जवाब देना मुश्किल भी हुआ, वो भी देखने को पता है हमको।
जी, यही सवाल संगीता मैं आपसे भी करूंगी कि चुनाव आयोग को जब आप पिछले रेफरेंसेस के साथ रखकर देखती हैं, इतने सारे चुनाव हुए हैं, हम अठारहवीं लोकसभा के चुनाव करवा रहे हैं, जब हम पिछला पूरा इतिहास देख रहे हैं तो हम जब चुनाव आयोग की हम कंपैरिजन एंड कंट्रास्ट करेंगे तो हम क्या पाते हैं?
जैसे मैं as a student of politics ये चीज़ देखना चाहूँगी, हमारे बहुत सारे जर्नलिस्ट भाई लोग, बहन लोग जो कह रहे <laughs> बात करते हैं, तो मतलब टाइम्स जो हो रहा है मतलब उस टाइम देखते हैं और ये कह रहे हैं कि एक अनडिक्लेयर्ड इमरजेंसी जैसा हो गया है। मतलब आप किसी कुछ को सवाल नहीं कर सकते, आपके जितने भी कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस है उसमें ECI भी, भी आता है, तो वो वीकेंड हो गया है, कैप्चर कर दिया गया है, ये सब शब्द हम सुनते हैं और जब बातें होती है तो उसमें एक चीज़ है कि इमरजेंसी तो अनडिक्लेयर्ड की बात हो रही है, एक डिक्लेयर्ड इमरजेंसी भी था उस टाइम भी। जब आप पढ़ेंगे उनका सब डॉक्यूमेंटेशन आप देखेंगे, उस टाइम भी आपको रिपोर्टिंग में कहीं नहीं आपको दिखेगा कि election commission इतना कॉम्प्रोमाइज़ हो चुका है, इतना कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है कि वो प्राइम मिनिस्टर का नाम नहीं ले पा रहे हैं। जैसे होता है ना आपके कोई फैमिली में पापा का नाम नहीं लेते हैं, तो ये ऐसी वाली हालत हो गई है। तो मतलब उनको अब अब देखिए, मतलब उन वो जो दो अभी इलेक्शन कमिश्नर वो जो इलेक्ट किया, मतलब सिलेक्ट करके इनको बिठाया है, ये तो पहले इस सरकार के जो फ्लैगशिप कुछ योजनाएं हैं उनको देखभाल करते थे, तो ये यहाँ पहुंचे हैं।
योजनाएं हैं।
और ऊपर से आप कैसे पहुंचाया गया है वो भी आप सोचिए। जैसे सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर को साइड में किया और वो अपना एक मिनिस्टर ले आता है उस उस उसमें कमेटी में, वो लोग सिलेक्ट करेंगे, वो लोग डिसाइड करेंगे कि इलेक्शन कमिश्नर कौन बनते हैं। तो आप सोचिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसमें अगर मैं आज मेरे डेट पे अगर हम आज के डेट में हम ग्राउंड में जाए और आम जनता को पूछे और वो election commission को सवाल करे तो जायज़ है। क्यों जायज़ है मैं बताऊं, क्योंकि आप ये डाउट आपने पैदा कर दिया, खुद ही पैदा कर दिया है। मोदी जी ने खुद डाउट पैदा किया है election commission में। तो इसका जो ये जो ये ऑफ कोर्स अब अब जैसे मैंने कहा कि ये जो इलेक्शन कमिश्नर है वो हिस्ट्री में जाएंगे, उनको उनके बारे में लोग पढ़ेंगे कि क्या नहीं होना चाहिए वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी में, या जैसे मोदी जी कहते हैं मदर ऑफ ऑल डेमोक्रेसी में क्या नहीं होनी चाहिए, तो ये हम पढ़ेंगे। लेकिन बात यह है कि इसका मतलब खाली पढ़ना ही नहीं है, इसका मतलब जो है जो वीकनिंग ऑफ द डेमोक्रेसी हो रही है, जो आप जिसका एक हिस्सा है, मतलब डेमोक्रेसी का मतलब क्या है, जैसे आप वोट देने का मतलब क्या है, आप अपना दिमाग लगा के आप अपना नेता चुन रहे हैं, तो आप में कोई प्रेशर नहीं होनी चाहिए। election commission का काम क्या है, वही जो फ्री एंड फेयरली वो प्रोसेस जो है वो कंप्लीट किया जाए, लेकिन वो कर नहीं पा रहा है लोग।
जी, लगातार लोग दर्ज कर रहे हैं पिछले पंद्रह दिनों से तमाम ट्विटर अकाउंट्स पे, तमाम मीडिया हाउसेज में ये लिस्ट बन रही है कि कहाँ कहाँ कैसे कैसे वायलेशन हुआ। मैंने सिर्फ भाजपा की स्टेट यूनिट्स की बात की है, जो नेता हैं, नेता लगातार दे रहे हैं। और और कहीं जी
आप देखिए ना, अनंतनाग में देखिए, मैं डेट ही बदल दिए गए हैं, तो ये किस लिए?
जी और उसके लिए और उसके लिए सिर्फ जो भाजपा नेता है, भाजपा के सहयोगी दलों ने आग्रह किया था, अगर हम अनंतनाग की बात करें तो तो ये सारी चीजें इतनी स्पष्ट नजर आने लग गई हैं।
हम्म, हम्म।
तो कि जो निर्वाचन आयोग का जो रवैया है वो क्वेश्चनेबल खुद ही बना रहे हैं जो भाजपा के नेता हैं।
देखिए, इलेक्शन फ्री एंड फेयर कराना तो election commission का काम है, लेकिन साथ ही साथ एक चीज और है, इलेक्शन फ्री एंड फेयर कराने का जो दिखनी भी चाहिए, दिखना दिखना बहुत जरूरी है। आप कराए तो उसको दिखनी भी चाहिए। तो इसका मतलब है अगर अनंतनाग में कोई भाजपा खेल नहीं रही है अनंतनाग सीट, लेकिन उनके सहयोगी पार्टीज खेल रहे हैं, तो उसमें अगर ऑपोजिशन कह रहे हैं कि भाई इसमें एक ऑल्टरनेट रूट है जिससे हम लोग सब जाके कैंपेन कर सकते हैं, ठीक है, वो हो जायज़ है कि एक कम एक वो हो सकता है कि कोई सोच रहे कि भाई उसमें वेदर ठीक नहीं है तो हम जा नहीं पाएंगे, जेन्युइन भी हो सकता है। लेकिन उसके बाद ऑपोजिशन भी कह रहे हैं लेकिन एक और रास्ता है, हम जा सकते हैं। तो आपका election commission का काम क्या है? आप ये भी सोचेंगे, मतलब आप जो आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं इलेक्शन ऑपोजिशन, आप इसको सोचिए कि वो कह रहे हैं कि जो मेन जो बहुत सारे वोटर जो हैं, इतने असेंबली सेगमेंट्स मिलके जो अनंतनाग हो रहा है, उसमें बकरवाल्स और ये जो एक जिप्सी कम्युनिटी जो है वो गुजर बकरवाल, तो वो नहीं होंगे इतने सारे, मतलब इट्स लाइक बहुत मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन आपके उस एरिया में वोट देने के लिए नहीं होंगे मई 25 को। तो election commission का काम क्या है? आपका एलिजेंस किसके साथ है? आपका एलिजेंस होंगे वोटर के साथ। भाई वोटर को ठीक करना है। हम वोटर पोलिंग बूथ में पानी क्यों रखते हैं, हम बेंच क्यों लगाते हैं? हम इसलिए कर रहे हैं कि वोटर आके असुविधा ना हो। हम जैसे क्यों ऑर्गेनाइज कर रहे हैं कि जो बूढ़े लोग हैं उनके घर जाके पोलिंग करवाए, सब कुछ इस यही एक उसी का ही वो है, मोटिव यही है कि लोग अच्छे से अपना वोटिंग राइट जो है वो कर पाए। तो इसलिए अगर इतने सारे लोग अगर वोट नहीं दे पाएंगे, आपने सडनली इसको बदल दिया, तो आ, आ, कौन दे पाएंगे फिर? तो आप किस लिए इलेक्शन करा रहे हैं? तो ये ये सवाल बहुत बड़ा, बहुत फंडामेंटल सवाल है और बहुत अहम सवाल है, जिसका जवाब मुझे लगता है election commission के पास नहीं है। चुप्पी जैसे आप कह रहे हैं, हर जगह चुप्पी।
जी, हम उम्मीद कर सकते हैं कि चुनाव आयोग और तमाम संवैधानिक संस्थाएं जो हैं उनको अपनी जिम्मेदारी का एहसास हो। हमारे साथ जुड़ने के लिए निधीश जी आपका धन्यवाद, संगीता जी धन्यवाद, नमस्कार।
धन्यवाद।